Welcome student. तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरीके से हम सॉलिड कपलिंग बनाते हैं। तो जो डायमेंशन है वो मैं अपने अकॉर्डिंग रैंडमली ले ले रहा हूँ और आप चाहें तो आप उन डायमेंशन को अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। तो जो डिज़ाइन है वो हम Catia के अंदर बनाएंगे। तो ये Catia का यूज़र इंटरफेस है। तो Catia में Part design बनाने के लिए आपको यहाँ स्टार्ट पर क्लिक करना होता है। उसके बाद आप यहाँ मैकेनिकल डिज़ाइन में जाएंगे तो यहाँ आपको Part design का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप नाम चेंज कर सकते हैं उसका, जो भी आप रखना चाहें। सपोज़ यहाँ पर मैं कपलिंग लिख रहा हूँ और ये यहाँ पर आपको यूज़र इंटरफेस ओपन हो गया है Part design का। यहाँ से आपको स्केचिंग पर क्लिक करना है। न्यू डिज़ाइन बनाने के लिए आपको पहले स्केच बनाना होता है, तो यहाँ से आप स्केच पर क्लिक करेंगे। Then उसके बाद आप यहाँ से कोई सा भी प्लेन सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस प्लेन पर आप कर्सर लेकर जाएंगे यहाँ पर वही हाईलाइट होता रहेगा, लाइक this. Suppose यहाँ पर मैं एक्स वाई प्लेन सेलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर हम बनाना शुरू करेंगे डिज़ाइन। तो चलिए सबसे पहले हम एक सर्किल ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सर्किल पर क्लिक किया। आफ्टर that again यहाँ पर मैं एक और सर्किल पर क्लिक करता हूँ। दोनों सर्किल ड्रॉ करने के बाद आप यहाँ पर कंस्ट्रेंट पर क्लिक करेंगे और फर्स्ट सर्किल पर क्लिक करेंगे। तो ये मैं डायमीटर्स को सेट कर दे रहा हूँ 220, ओके। और अगेन कंस्ट्रेंट पर क्लिक करेंगे और अंदर वाले सर्किल पर क्लिक करेंगे। इस डायमीटर को मैं 100 फीट कर दे रहा हूँ। तो ये हमारा 100 का डायमीटर है। Then after इसको आप एग्जिट करेंगे यहाँ से स्केच को और पैड पर क्लिक करेंगे ताकि आप इसको थर्ड डायमेंशन दे सकें। तो पैड पर क्लिक करने पर ये आपसे डिस्टेंस पूछेगा कि कितने डिस्टेंस तक आपको इसे पैड करना है। तो ये हम यहाँ पर फीड कर रहे हैं 25। तो ये कुछ इस तरीके से बन गया है। अगेन हम वापस से ये ऊपर वाला फेस सिलेक्ट करेंगे एंड then इसके बाद आप वापस से स्केच पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप वापस से सर्किल ड्रॉ करेंगे इसके सेंटर से, यहाँ से दो सर्किल आपको यहाँ ड्रॉ करने हैं। इसके बाद आप कंस्ट्रेंट पर क्लिक करेंगे और ये जो अंदर वाला सर्किल है इसका डायमीटर आप वही रखेंगे जो आपका ये वाले सर्किल का था, जो कि 100 था। और अगेन कंस्ट्रेंट पर क्लिक करने के बाद ये वाले सर्किल पर क्लिक करेंगे और इसका डायमीटर आप रखेंगे 120। तो ये कुछ इस तरीके से आपका बनकर आ जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से ज्योमेट्री को एग्जिट करेंगे, सॉरी स्केच को एग्जिट करेंगे। Then आप पैड पर क्लिक करेंगे और पैड पर क्लिक करने के बाद आप इसको डायमेंशन देंगे जो कि है 125। आप ओके क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरीके की ज्योमेट्री आपकी बन गई है। ये एक तरीके से शाफ्ट का एक पोर्शन है और you can say कोई पाइप है, उसका एक साइड का पोर्शन हमने बना दिया है। इसी तरीके से दूसरी शाफ्ट का कोई पोर्शन होगा जिसको हमें ज्वाइन करना है। तो इसके बाद आप यहाँ पर ये नीचे वाला फेस सिलेक्ट करेंगे, देन आप अगेन स्केच पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप होल बनाएंगे। ये सारे होल्स आप यहाँ पर बनाएंगे। तो ये जो होल्स हैं वो बिल्कुल सही पोजीशन पर आए, इसलिए मैं यहाँ पर एक सर्किल ड्रॉ कर ले रहा हूँ सिर्फ रेफरेंस के लिए। इस सर्किल को मैं बाद में डिलीट कर दूंगा। तो ये जो हमारा आउटर वाला सर्किल है ये हमारा 220 का था और ये अंदर वाला 100 का था। तो हम ये जो हम रेफरेंस के लिए सर्किल यहाँ पर ड्रॉ कर रहे हैं इसको थोड़ा 160 का सर्किल हम ये ड्रॉ करेंगे। तो ये सिर्फ रेफरेंस के लिए है ताकि जो हमें होल करने हैं वो इस सरकमफेरेंस पर हम होल करें। देन यहाँ पर आप सर्किल क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप एक सर्किल ड्रॉ कर देंगे जिसका डायमीटर 12 होगा, लाइक दिस। इसके बाद आप ये जो रेफरेंस सर्किल है इसको आप डिलीट कर देंगे। देन आप एग्जिट पर क्लिक करने के बाद आप कटआउट पर क्लिक करेंगे यहाँ पॉकेट पर, और इसके बाद आप ओके क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर होल बन जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये आपका होल बन चुका है। देन आप यहाँ पर सर्कुलर पैटर्न पर क्लिक करेंगे। ये होल बनने के बाद जब आपने सर्कुलर पैटर्न पर क्लिक कर दिया है तो यहाँ पर आप इंस्टेंट फीड करेंगे। सपोज मुझे यहाँ पर 6 होल चाहिए। Reference element is, this is my reference element like this, you can see here. So it's showing 3 6, but I am increasing, now it's 8. तो इतने होल काफ़ी हैं इसको टाइट करने के लिए। इसके बाद आप प्रीव्यू अगर देखेंगे तो इस तरीके के कुछ होल हो जाएंगे। तो यहाँ हम ओके कर देते हैं और इन होल्स को डन कर देते हैं। तो ये हमारा पहला पार्ट बनकर तैयार हो चुका है रिजिड कपलिंग का। तो इस रिजिड कपलिंग में हम दो पाइप्स को जोड़ रहे हैं, जिसमें से एक पाइप का हिस्सा हमने ये बना लिया है और दूसरी साइड का हिस्सा बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसी को डुप्लीकेट कर लेंगे। तो अब हम इसको सेव कर लेते हैं। ये मैंने कपलिंग 1 के नाम से सेव किया है। इसके बाद इसको अगेन हम सेव एज कर लेते हैं और इसको हम कपलिंग 2 के नाम से सेव कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर नट एंड बोल्ट्स को बनाएंगे। तो ये जो हमारी थिकनेस थी यहाँ से यहाँ तक की इस नीचे वाले बेस की, ये हमारी 25 है। इसी तरीके से दूसरा वाला जो बेस हमारा इस साइड कनेक्ट होगा उसकी भी 25 होगी। तो जो हमारी टोटल थिकनेस आएगी दोनों प्लेट की वो 50 आएगी। और जब हम इसमें नट को अटैच करेंगे तो हमें इसी तरीके से नट बनाना होगा टी लेंथ का हो। तो चलिए अब हम नट एंड बोल्ट स्टार्ट कर लेते हैं बनाना। तो यहाँ से मैं इसको बंद कर दे रहा हूँ और यहाँ से हम अगेन दूसरे न्यू part design में जाएंगे। प्लेन सिलेक्ट करेंगे, स्केच पर क्लिक करेंगे अब आपको नट एंड बोल्ट बनाने हैं तो आप यहाँ पर जाएंगे रेक्टेंगल पर, यहाँ पर एक आइकन पर क्लिक करेंगे एरो पर, यहाँ एरो पर क्लिक करेंगे और यहाँ जाएंगे आप हेक्सागन में। तो आप सेंटर से हेक्सागन को ड्रॉ करेंगे लाइक दिस। आप यहाँ क्लिक करेंगे और कंस्ट्रेन में जाएंगे तो यहाँ से आप इसका डायमीटर डिसाइड कर सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर 20 डायमीटर का ड्रॉ किया है, ओके, क्योंकि हमें बीच में 12 डायमीटर का होल चाहिए। इसके बाद आप यहाँ पर एक सर्किल पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इसको कंस्ट्रेन कर लेंगे। ये हमें 12 का चाहिए क्योंकि जो होल हमने किए हैं वो 12 डायमीटर के हैं। इसके बाद आप एग्जिट पर क्लिक करेंगे और इसके बाद पैड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डायमेंशन फीड करनी है। तो डायमेंशन हमें ज़्यादा नहीं रखनी है, तो डायमेंशन हमें नियर अबाउट इतनी ही रखनी है। सपोज़ मैं इसको 10 फीट कर दे रहा हूँ डायमेंशन को 10, तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा बनने के बाद। हम इसमें थ्रेड नहीं बना रहे हैं क्योंकि हमें सिर्फ इसका एक कपलिंग का डिज़ाइन दिखाना है, क्योंकि ये ऑलरेडी जो थ्रेड वाला पोर्शन है वो हाइड हो जाएगा, तो इसलिए हमने यहाँ पर थ्रेड नहीं बनाई है। आप चाहें तो थ्रेड बना सकते हैं। इसको मैं सेव कर ले रहा हूँ, ओके। आफ्टर दैट इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ और अगेन दूसरा डिज़ाइन बनाएंगे जो कि हमारा बोल्ट होगा। तो यहाँ पर मैं इसको दूसरा नाम रख देता हूँ। After that again we have to select plane, then go to sketch, then again go to hexagon, then here we have to click. After that click on circle, then constrain, again this is 20। तो ये 20 डायमीटर का हमने बना लिया है। इसके बाद आप यहाँ एग्जिट करेंगे स्केच पर और पैड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अगेन आप 10 की हाइट फीड करेंगे। तो ये आपने 10 की हाइट यहाँ पर फीड कर दी है। आप ऊपर वाला प्लेन सेलेक्ट करेंगे, देन अगेन स्केच करेंगे। स्केच करने के बाद आप यहाँ पर सर्किल ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ मैं सर्किल ड्रॉ कर ले रहा हूँ और इस सर्किल का डायमीटर होगा 12। तो ये मैंने 12 फीड किया, तो ये 12 मैंने डायमीटर फीड कर दिया है। देन एग्जिट करेंगे ज्योमेट्री को। इसके बाद आप यहाँ पर पैड पर क्लिक करेंगे और इसको डायमेंशन देंगे। देखिए टोटल जो हमारी थिकनेस है सिंगल प्लेट की वो 25 है। तो जो हमारे पहले प्लेट की थिकनेस है वो 25 है, दूसरे प्लेट की भी थिकनेस 25 है। तो ये टोटल डिस्टेंस 50 हमारी कवर हो जाएगी दोनों प्लेट्स में। इसके बाद जो हमारा बोल्ट है तो वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ हम टोटल डिस्टेंस रख रहे हैं 60 की, जो हमें यहाँ पर एक्सट्रूड करना है। तो ये हमारा बोल्ट बनकर तैयार हो गया है कुछ इस तरीके का। तो आप इसको सेव कर देंगे। यहाँ पर मैं इसको बोल्ट नाम से सेव कर दे रहा हूँ। तो ये हमारे सारे कंपोनेंट बनकर तैयार हो गए हैं। इसके बाद आप यहाँ स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, मैकेनिकल डिज़ाइन में जाएंगे और असेंबली डिज़ाइन में जाएंगे। देन यहाँ पर आपको वो सारे कंपोनेंट इंपोर्ट करने हैं जिनको आपको असेंबली करनी है।
यहाँ प्रोडक्ट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ ये एरो दिख रही होगी, यहाँ पर क्लिक करेंगे। आप इस पर कर्सर थोड़ी देर रोक कर रखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि ये क्या चीज़ है। ये दिखा रहा है एग्जिस्टिंग कंपोनेंट, यानी जो कंपोनेंट आपने बनाए हुए हैं उनको इंपोर्ट करने के लिए प्रोसीजर है। पहले आपको प्रोडक्ट पर क्लिक करना होता है, उसके बाद यहाँ पर एरो पर, देन जो मेरे कंपोनेंट है वो डेस्कटॉप पर है, तो चलिए उनको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो ये मेरा कपलिंग वन है, देन कपलिंग टू, उसके बाद यहाँ पर मैंने नट बोल्ट बनाया था और एक नट बनाया था, उसको भी मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो ये सारे कंपोनेंट मैंने यहाँ पर इंपोर्ट कर लिए हैं। आप ऑटोमेटिकली रीनेम पर क्लिक करके यहाँ ओके कर सकते हैं, तो सारे कंपोनेंट आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। अभी शायद ये आपको ना दिख रहे हों क्योंकि सारे कंपोनेंट ओवरलैप हो रखे हैं अभी, तो आप वन बाय वन करके उन कंपोनेंट को अलग कर सकते हैं। आप यहाँ पर ये जो आइकन देख रहे हो इस पर आप राइट क्लिक करोगे और ये और यहाँ पर स्नैप ऑटोमेटिकली वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। इसके बाद जिस कंपोनेंट पर आप क्लिक करोगे उसको आप ड्रैग कर सकते हो अलग पोजीशन में ले जाने के लिए, जिस तरीके से आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये। इसके बाद इसको भी मैं थोड़ा इधर रख देता हूँ। तो ये आपके कंपोनेंट है जिनको आपको वन बाय वन असेंबल करना है। तो चलिए देख लेते हैं कि असेंबल किस तरीके से किया जाता है। मैं पहले इस कंपोनेंट पर क्लिक कर रहा हूँ, ये वाले पर, और इसके बाद मैं इसको रोटेट करूँगा। रोटेट करने के लिए मैं ये एरो का यूज़ करूँगा लाइक दिस। तो ये कुछ इस तरीके से घूम जाएगा, जैसे आप ये देख रहे होंगे कि ये घूम चुका है। तो अब इन दोनों कंपोनेंट को जोड़ने के लिए मैं इन सिलेंडर की एक्सिस को कॉन्साइड करूँगा। उसके लिए आपको यहाँ पर स्नैप पर, ये जो स्नैप वाला ऑब्जेक्ट है ये असेंबली के लिए होता है। आप यहाँ स्नैप पर क्लिक करोगे और ये देखो एक्सिस दिखा दिए। जैसे आप सर इसके सिलेंडर पर लेकर आओगे तो ये एक्सिस दिखाएगा। इसके बाद इसके सिलेंडर पर लेकर आओगे तो ये एक्सिस दिखाएगा। इस पर क्लिक करते ही एक दूसरे के अलाइनमेंट में आ जाएंगे, यानी एक ही एक्सिस पर आ जाएंगे। आप चाहो तो इसको रोटेट कर कर देख सकते हो लाइक दिस, लाइक दिस. ये देखिए ये एक ही एक्सिस पर आ चुके हैं। जब इन दोनों की एक्सिस मैच कर जाएगी उसके बाद आपको स्नैप पर क्लिक करना है, देन ये नीचे वाले फेस पर क्लिक करना है और इसके बाद दूसरे वाले ऑब्जेक्ट के इस फेस पर क्लिक करना है। तो ये दोनों आपस में मिल जाएंगे और आप देख रहे होंगे जो होल्स हैं इनके वो भी एक दूसरे को मैच कर गए हैं। ठीक है, इसके बाद आपको इनके नट एंड बोल्ट की असेंबली करनी है, जो नट एंड बोल्ट आपने ये बाद में बनाए थे। तो इसके लिए मैं यहाँ पर इस पर क्लिक कर रहा हूँ और इसके बाद इसको रोटेट कर रहा हूँ ताकि ये कुछ इस तरीके से पोजीशन में आ जाए। और इसको थोड़ा सा ऊपर मूव कर लेते हैं क्योंकि इसके लेवल से थोड़ा सा ऊपर लेवल पर मैच कर लेते हैं इसको, और थोड़ा पास ले आते हैं लाइक दिस. ये कुछ इस तरीके से मैंने इसको प्लेस कर लिया है। तो अब मैं यहाँ पर स्नैप पर क्लिक कर रहा हूँ और उसके बाद मुझे क्लिक करना है यहाँ, ये जो नीचे वाला फेस है इसके सर्किल पर क्लिक करेंगे तो आपको एक्सिस दिख जाएगी, इस पर क्लिक करेंगे, देन इस होल की एक्सिस पर क्लिक करेंगे तो ये एक दूसरे के अलाइनमेंट में आ जाएंगे। ये देखिए, ये जो आपका नट है वो उसके अलाइनमेंट में आ गया है। मैं इसको रोटेट करके भी दिखा देता हूँ, ये यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो नट है ये इसके अलाइनमेंट में आ चुका है। इसके बाद आपको ये करना है कि जो ये वाला फेस है इसका, ये वाला फेस, यहाँ वाला फेस, ये जो फेस है, आप स्नैप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो ये वाला फेस है, देखिए देखिएगा ये सिलेक्ट हो गया है, जो हाईलाइट हो रहा है ऑरेंज कलर से, इस पर क्लिक करेंगे तो ये वाला जो फेस है हमारे इस असेंबली फाइल के, हमारे इस असेंबली फाइल के ये वाले फेस से टच करेगा। तो आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर मैच हो जाएगा पूरा प्रॉपर तरीके से। ये देखिए, ये पूरे प्रॉपर तरीके से मैच हो गया है और इसका कुछ पोर्शन यहाँ बाहर निकल गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये जो हमारा नट है ये यहाँ पर अटैच हो जाएगा। तो चलिए इसको भी हम अटैच कर लेते हैं। पहले इसको मूव कर लेते हैं थोड़ा सा इस डायरेक्शन में ताकि ये थोड़ा सा क्लोज आ जाए इसके। तो ये हमारा जो नट है उसके क्लोज आ चुका है। तो चलिए पहले हम इनकी एक्सिस को मैच कर लेते हैं। यहाँ मैं स्नैप पर क्लिक करूँगा। स्नैप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं इसकी एक्सिस पर क्लिक करूँगा। ये देखिए एक्सिस आ गई है। इसके बाद इसकी एक्सिस को मैं इसकी एक्सिस से मैच करूँगा तो ये देखिए दोनों एक ही एक्सिस पर मैच हो गए हैं। इसके बाद ये जो नीचे वाला फेस है बोल्ट का, ये जो नीचे वाला फेस है, आप स्केप क्लिक करेंगे, देन अगेन स्नैप पर क्लिक करेंगे और ये जो नीचे वाला फेस है ये देखिए जो ऑरेंज कलर से सेलेक्ट हो गया है, इस पर क्लिक करेंगे और रोटेट करेंगे फिर असेंबली फाइल को और ये जो वाला ये वाला फेस है इस पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से मैच हो जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से मैच हो जाएगा। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये देखिए ये मैच हो गया है और अगर आप इसको दूर से देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके का हिंज दिखेगा आपको। ठीक है, इसी तरीके से आपको बाकी के जो नट हैं इनकी भी असेंबली करनी है। तो चलिए मैं जल्दी से इनकी सबकी असेंबली कर लेता हूं और अगेन इन नट्स को फिर से बनाने की ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट को डायरेक्टली यहाँ प्रोडक्ट पर क्लिक करना है और एग्जिस्टिंग कंपोनेंट पर क्लिक करना है। तो जो नट एंड बोल्ट आपने बनाए हुए हैं पहले से ही, उन्हीं को आप वापस से इंपोर्ट कर लेंगे। बट जब आप इंपोर्ट करेंगे तो ये फिर से रिपीट होकर वापस यहीं आ जाएंगे। ये देखिए ये दोनों पार्ट यहाँ पर आ चुके हैं। आप इन पर क्लिक करेंगे, इनको आप कहीं भी मूव कर सकते हैं। देन सेकंड कंपोनेंट यहाँ पर है, आप उसको भी मूव कर सकते हैं। तो ये सेकंड कंपोनेंट है जो कि यहाँ आया है और ये दूसरा कंपोनेंट। इसी तरीके से आप इसको बार बार रिपीट करके यही नट एंड बोल्ट वापस से ला सकते हैं और इन सारे होल्स में अटैच कर सकते हैं। तो चलिए मैं इनको जल्दी से अटैच कर लेता हूँ उसी तरीके से जिस तरीके से मैंने इनको अटैच किया था। तो ये सारे नट एंड बोल्ट मैंने ज्वाइन कर लिए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। ये सेम प्रोसीजर के साथ मैंने सारे बोल्ट को अटैच किया है और अटैच होने के बाद हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरीके का दिखता है। ये हमारे दो अलग तरीके के पाइप है और इस तरीके की कपलिंग से हम इन दोनों पाइप को नट एंड बोल्ट की हेल्प से ज्वाइन किया है। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए please subscribe the channel. Thank you for watching.
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.